ऑस्ट्रेलिया दौरे पर टेस्ट चैंपियनशिप के तहत खेली जा रही चार टेस्ट मैचों की सीरीज के पहले मैच में भारत को करारी हार का सामना करना पड़ा। इस शर्मनाक हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली की खूब आलोचना हो रही है। हालाँकि भारत के लिए अच्छी बात यह है कि दूसरे टेस्ट मैच में रोहित शर्मा, ऋषभ पंत और लोकेश राहुल जैसे दिग्गज बल्लेबाज खेल सकते हैं। अगर ऐसा हो गया तो दूसरे टेस्ट मैच में भारत की जीत लगभग तय है। जी हाँ, क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में बिल्कुल वीरेंद्र सहवाग के अंदाज में बल्लेबाजी करने वाले तूफानी बल्लेबाज ऋषभ पंत और रोहित शर्मा दूसरे टेस्ट मैच के दौरान दोहरा शतक भी जड़ दे तो इसमें हैरानी वाली बात नहीं होगी। दरअसल माना जा रहा है कि लोकेश राहुल, हार्दिक पांड्या, रोहित शर्मा और ऋषभ पंत जैसे धुरंधर बल्लेबाजों के प्लेइंग इलेवन में न होने की वजह से ही भारत को शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। विराट के बारे में यहाँ तक चर्चा हो रही है कि जानबूझकर ऋषभ पंत और लोकेश राहुल जैसे दिग्गज बल्लेबाजों को प्लेइंग इलेवन से बाहर रखा। जी हां, आपको बता दें पंत और लोकेश राहुल मौजूदा समय में जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। जानकारों की माने तो ऋषभ पंत, लोकेश राहुल और हार्दिक पांड्या जैसे तूफानी बल्लेबाज होते तो पहले टेस्ट मैच में यह दिग्गज बल्लेबाज अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर जीत दिला सकते थे। इसके अलावा पूरे मैच के दौरान स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा की कमी भारत को बहुत खली। बात चाहे वनडे की हो या टी ट्वेंटी या फिर टेस्ट क्रिकेट, मौजूदा समय में रोहित शर्मा की तूफानी बल्लेबाजी का कोई जवाब नहीं है। इसके बावजूद रोहित शर्मा जैसे विश्व चैंपियन बल्लेबाज को प्लेइंग इलेवन से बाहर रखना वाकई हैरानीजनक है। इससे पहले टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज के दौरान भी भारत को रोहित शर्मा और ऋषभ पंत जैसे तूफानी बल्लेबाजों की कमी बहुत खली। खैर, पहले टेस्ट मैच में बेहद ही शर्मनाक हार के बाद कप्तान विराट कोहली को भी टेस्ट क्रिकेट में रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या और ऋषभ पंत की अहमियत का पता चल चुका है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो दूसरे टेस्ट मैच में रोहित शर्मा, लोकेश राहुल और ऋषभ पंत की तिकड़ी ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों पर भारी पड़ेगी।